रितु परणा सेन गुपता का श्रिंगार पत्राली के पंडाल दर्शन दुर्गाश्टिमी के इस खास मौके पर सास बहु और बेटिया आपके लिए लेकर आया है बंगाली हसी नाओ का फैशन टशन त्योहार के रंग में रंगी है टीवी और फिल्म की बहु बेटिया और सास बहु और बेटिया में आज ये सज़ेंगी एक्दम ट्रेडिशनल अंदाज में कैसे करे दुर्गाश्टिमी का खास मेकप, क्या पहने कैसे खुद को सवारे तो सास बहु और बेटिया के साथ आप भी दुर्गाश्टिमी के रंग में रंग चाहिए हिंदी और बंगाली फिल्म की हिरोईन रितुपर्णा सेन गुपता आज देंगी त्योहार के मेकप की टिप्स दिखाएंगी अपना साड़ी और जूलरी कलेक्शन होगी त्योहार की सर्जधज तो चलिए सीधा चल दे हैं रितुपर्णा सेन गुपता के घर जो रंगी है बंगाली रंग में और बताएंगी कि कैसे दुर्गा पूजा के लिए करें अपना श्रिंगार है मैं है रितुपर्णा सेन गुपता और आप देख रहे हैं मुझे सास बहू और पेटिया में आज मैं आप लोगों को थोड़ा तिप्स नहीं थोड़ा दिखाऊंगी कि दुर्गा पूजा में हम कैसे सजधच करते हैं दूर्गा पूजा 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 अवर बिग्गेस्ट फेस्टिवल आप बहुत बड़ा थेवार है तो उसमें हम लोग कैसे सजेंगे आपको थोड़ा दिखाएंगे हमें नहीं मुझे देखिया अप मैं क्या करती हूँ आज सारी के लेक्शन देखेंगे जूली देख अप्टा पूजा पूजा आपको दिखाऊंगी परले तुरा मेकप हो जाए रितुपढणा सेन गुपता ने शिरुवात की मेकप से और इनके मेकप में सबसे खास है इनका आई मेकप और ये बड़ी सी बिंदिया जो इस ट्रडिशनल लुक में लगाती है चार चांद वैसे रितुपढणा अपने मेकप को खूब इनचोई करती है तब ही तो देखिए कैसे नाचते और गाते हुए रितुपढणा सच रही है और खुद को सवा रही है तो देखो नाचा और गाना के साथ सातना हम लोग थोड़ा आख के भी ध्यान देते हैं क्योंकि बेंगॉली जो बोलते हैं कि आख बहुत ऐसा खतरनाग होती है कि अगलाचा खतरनाग है लेकिन मुझे लगता है कि आइ मेकप को थोड़ा एंहांस अगर हम कर सकते हैं तो अगर रही है पहने हो और अगर पान शारी भी पहने हो कि आख थोड़ा रहातिक बनाते हो तो तो यूनॉड लूग फिन्दी अच्छी लगते है बिन्दी अपने ही music album पर थिरक रही है जो उन्होंने बपी लहरी के साथ किया है तो जाएंगे और हमारा गाना भी बज़ेंगे पीछे I've done this song with Bapida, Full Mati So you're playing this song and I'm really feeling enthused to show you all the saris and looks of Durga Pooja this time फूल मती लज्जा बती की छुईतो नोई तुमार शाथे भालो बाशा मुनेर टाने रोई रंगो बती बुद्धी मती की छुईतो नोई तुमार शाथे भालो बाशा मुनेर टाने रोई अच्छा चलते हैं बॉर्ड रोग के तरफ देखते हैं क्या साडी पहनेंगे आप हेल्प करोगे न मुझे अब बारी है साडी चुनने की और दुर्गाश्टिमी के मौके पर रुदुपर्णा ने चुनी एक दम बंगाली ट्रेडिशनल वाली साडी You can see many many sardis over here. थोड़ा कुछ traditional भी है, कुछ modern भी है. तो मुझे लगते है ये काफी traditional है. जैसे, you know, that ikat. ये शाम के लिए बहुत सुरत लगेगा. मतलब जब हम थोड़ा अश्ट्यमी का अजली, अश्ट्यमी का संधी पूजा होता है उसके बाद नवमी ने ऐसा कुछ पहन सक होते हैं. यह कॉइट ट्रडिशनल है. जो मैं पहन रही हूँ, वो भी कॉइट ट्रडिशनल है. तो यह एक देखते हैं और और एक यह. अब सास, बहु और बेटियों को मिलेंगे बिंगॉली सारी का ट्यूटरियल. मेकप टिप्स के साथ सा रितु पर्णा ने हमें दी बं बंगॉली सारी कैसे बंद है? वो तो थोड़ा सीक्रिट है. वो थोड़ा सा है तरिका लेकिन मैं अभी अके ली नहीं कर सकती क्यूंकि यह थोड़ा कॉड़ा कॉम्लिकेट है. तो मेरा फ्रेंड है यहां, निती. शी शी थोड़ा कॉम तो सी मी. पूजा, शी बेर दूजा 1st I will put this So now this pallu will come like this आप ऐसे भी रख सकते हो यह ऐसे भी रख सकते हो मेकप लगाकर और साड़ी पहनकर हमारी बंगाली बाला तयार है लेकिन अभी इनके लुक में एक कमी है और वो है जूलरी की वैसे आपको बता दे कि रितु पढ़ना के पास जूलरी का अच्छा खासा कलेक्शन है और यह कलेक्शन उन्होंने अपने दर्शकों को दिखाया जैसे अभी अब देख रहे थे हम स्ट्रकल कर रहे हैं लेकिन अभी फुली ड़न अभी प्ली प्ली दण है तीन जो लेज है इसको प्रॉमिनेंट दिखाना है मतलब यह एक हो गया यह एक हो गया और यह यहां से तो यह तीन लेज का प्रॉमिनेंस होता है तो यह सब सिखाए मुझे मेरी दादी ने यह मुझे लग रहा है काफी जूलिरी इधर है तो अभी देख सकते हैं कि कौन सा इसके साथ कॉम्टिमेंट करेंगे इनो प्लॉथ के ऊपर बना हुआ है गन्पती ऐसा तो फेस्टिवल के लिए बहुत इंपॉर्टन है ऐसा जूलिरी अभी अभी अब तसर में यह यह इक प्रापर बनारा सी सारी इस दुर्गो उत्सव के लिए और खास दुर्गा अश्टमी के मौके पर रुटु पढ़ना का बंगॉली लुक तयार है प्रापर जय यह इंप। लेकिन अब बारी है लुक नमबर टूकी जोकी है इवनिंग लुक और इसके लिए रितुपर्णा ने पहनी बनारसी साड़ी साडी के साथ साथ मेक अप में भी कुछ चेंजिस हैं वैसे रिटु भर्णा के मेक अप में सबसे खास होती है इनकी आखे और वो आखों को चमकाने पर खासा ध्यान देती है वैसे सब लोग सभी लोग अट्रैक्टिव होते हैं लेकिन बेंगॉली में लोक्स का थोड़ा वेरियन्स होती है बट यह जो है अभी शाम की लोक है इवनिंग लोक तो इट शुद लोक लिटल बित मोर गॉर्जिस और तो ड्रमाटिक करते हैं विद बनारसी और अब बारी नए लोक के लिए नए जूलरी चूस करने की हाला कि अभी मेरे पास बहुत सारे ओप्शन्स हैं जूलरी की यह है एक अच्छा है ना काफी मिलता भी है इसे लेकिन यह मिक्स हो जाएगा यह है फिर यह मेरा बहुत फेवरिट है फेरी गॉज़स और एक यह है मुझे लगता है यह काफी अच्छा है जूलरी साड़ी और मेकप के साथ रितु पर्णा सेन गुपता का सेकेंड लुक भी एक तम है रेडी तो क्यू लग रही है ना हमारी बंगाली बाला गजब की खूब सूरत फेसर रितु पर्णा ने सास बहु और बेटिया के साथ अपने फ्यूचर प्रजेक्स के बारे में भी बाते की और बताया कि कौन कौन सी हैं उनकी आने वाली फिल्में सासबूर बेट याझ पहुचा है रित्परना सेन वफ्टा के घर पर जिनन्हे हमने कही सारे किरदार करते हुब बड़े बड़े पर दे बगा कर तक है और हर बारे उने अपना जल्वा अलगी दीका है और आज हमें कुछ अनोखा जेकने को मिल रहा है उनके लुक्स देकन we do because the festivals बहुत सारे होते हैं लेकिन दुर्गा पुजा पुजा is the most important festival, it's very close to our hearts क्योंकि जो बंगॉली में जो होते हैं एक जुनून होते हैं जो जोश होते हैं during this पुजा time, so everything is like routine-less, there's no routine, there's like completely, we go berserk and you know, so this part of life is very exciting but I know during this COVID time, it's so difficult for every of us to, you know, like interact and all this stuff, so हम कह सकते हैं कि बिगॉस पंडामिक थोड़े से रंग फीके हुए लेकिन मन के रंग उतने ही हैं, right? exactly, वही मैं बोलना चाहरी थी कि फीके हुए लेकिन मन में तो बहुत सारा कुछ है जो अबर के आते हैं पुजा के ताइम और पुजा में कोई कोंप्रोमाइज नहीं करना है हमको तो इसलिए पुजा के दिन, you know, it has to be like footloose no routine, nothing, you know morning, night कैसे होता है, पता ही नहीं चलता है and you know, Mandap में हम लोग रहते हैं दुर्गा मा के सामने रहते हैं तो बहुत एक पावर मिलता है बहुत अच्छा मतलब माहूल बन जाते हैं तो लेकिन अबी, you know, it's a very difficult time right now लेकिन फिर भी, जितना भी हो सके we will try to celebrate in our own ways और हम भी साजबूर बेटिया में celebrate करे रहे हैं आपको दिखा रहे हैं वो लोक्स जो आप दुर्गाष्ट मी पे और ऐसे पूजा वगरा में ले सकते हैं और जो हमें उनने बहुत ही खूपसूरती से दिखा है you're looking marvelous so we would love to know about this look today this is a very traditional look of course and this is mainly this is Banarasi and it's like a complete silk sari very nicely woven and with this zari work and all that so I've worn a very plain blouse with this so that the sari comes out even more better and I've put a little understated bracelet and this nice statement jewelry and this is like a nice necklace which can be worn with a lot of gorgeous stuff and the most important thing I'm trying to attract in their whole look and the bindi oh god this is so gorgeous yeah bindi toh hum loki ek pehchaan hoti hai and I think bindis look very beautiful on women and jeise bhi size ka bindi peheno but I like little big bindis because you know during Pooja time I like that real that you know very statement look of a Bengali with a bindi and juda and all that this is the only time we can do it I mean films me, looks me we cannot experiment so much but with the Indian traditional things so of course this part of life I mean this time I think this is much needed to wear this kind of sari and also we have always seen you in the studio this time we are looking like Ritu Parna Singh Gupta that's her way of getting ready also we say that being Bengali especially Bengali females they do a beautiful dance they do a beautiful dance and they do a beautiful dance and they do a beautiful dance so this is inbuilt so this is inbuilt when we start school days we have to learn dancing, singing, painting so this is a cultural thing so this is a cultural thing so this is very natural in our Bengalis I am sure there are many other cultures but in Bengalis there are a lot of things in Bengalis so we have grown up in this world though my parents were very strict and academically I had to put targets in front of them but then I also think that in every house there is a practice to teach children to sing I am damn sure Ritu Parna Singh is also a very good singer and we would love to listen to your song and recently we have known that with Bappi Dha they have made a music video and they have made a good song so it makes it make sense oh wow a little bit about this Pooja song so I think everybody will enjoy this song so they will definitely listen to this this is called Phulmati and this is my new experiment with Bappi Dha none other than living legend Phulmati means you know you are describing a woman like a Phulmati you are just giving her some compliments and some adjectives so she is saying it to her muse that Phulmati Rangabati kuch bhi nahi ho mein maim sirf aapne aapki pyaar mein paagal hoon maim tlaap monerita nehroi maim tlaap man maim tlaap man man se hum log jure hai hum phulmati bhi nahi hai rangabati bhi nahi hai lekin hum man se jure hai pyaar ke bandhan me this is a beautiful meaning so beautiful meaning right asa sati meh myri sari viewers ko kiyo naav durgashtmi and navmi ki badaayya dee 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 zaroor namashkar aaj tak ki darshokok ki meri durga puja ka bhaut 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 shufkamna hai aur hartik suvech hai wow so hum Rituji se mele Utupana Sen Gupta se jinn ki baare me amne jana and we would love to know one more thing hum aapko next kaha dekhne waale hai that's a nice question because I'm finishing some of my films right now I'm shooting for Ittar which is Veena Bakshi's film and this is a very interesting matured love story in jisme mein hu Dipak Tijori ji hai it's a very interesting strong adult matured love story about uska shooting actually mera ashtami mein subay shooting bhi hai and then I've finished Masuri also with Hari Vishanathan where Anura Kashyap has played my husband and then I'm just planning a few more films here so more in Bombay this time than Kolkata and in Bengali me toh seven films mera ready hai so woh bhi release pe hai and I've just finished a film called Mahir Sasur Mardini which is absolutely like a Durga Ma Durga's depiction into the different characters and which has me, Paramrato and Shashrato it's again a very interesting film wow so we have many artists in many films so we wish you all the very best and thank you so much for connecting with Sas Bahur Betia thank you so much Sruti and it's a pleasure talking to you and all the best to Sas, Bahur and Betia so keep watching so keep watching क्योंकि आपके ऐसी चहिते के लाकरों को आप तक हम इसी तरह लेकर आते रहेंगे stay tuned camera person Swapnil के साथ श्रूती बढ़ जातेया Mumbai आज तक तो उमीद है आपने रिद्वपर्णा सेन गुपता के इस बंगाली अवतार से धेर सारी टिप्स ली होंगी झाल झाल झाल